Jk youth, ठीक है। तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे इस तरीके से, तो यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले नंबर पर, यहाँ पर आप देखिए सबसे पहले नंबर पर लिखा आ रहा है मिशन यूथ जेके। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। जो हमारे पास मिशन यूथ है इस पर हम क्लिक करेंगे। ये जो हमारे पास सबसे पहले नंबर पर आ रहा है इस वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है, यानी इस पर क्लिक करेंगे। तो इस पर क्लिक करने के बाद देखिए क्या ओपन हो रहा है। तो इस तरीके का कुछ इंटरफेस, इस तरीके का कुछ इंटरफेस ओपन हो रहा है। तो इसमें जब हम नीचे चलेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे इस तरीके से, तो नीचे स्क्रॉल होने के बाद यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा रहा है लेटेस्ट नोटिफिकेशंस, ठीक, यहाँ पर आप देख रहे होंगे लिखा आ रहा है लेटेस्ट नोटिफिकेशन। ये देखिए यहाँ पर लिखा आ रहा है लेटेस्ट नोटिफिकेशंस और उसके नीचे सीरियल नंबर लिखा है और आगे डेट लिखी है। तो सबसे पहले नंबर पर देखिए सीरियल नंबर फर्स्ट पर, जिसमें आगे डेट लिखी है नौ सतारह दो हज़ार बाईस, और आगे देखिए आगे लिखा है अप्लाई फॉर parvaaz scheme, यानी अगर parvaaz scheme में, इस स्कीम में अगर आपने अप्लाई करना है इसके लिए, ठीक है, free coaching के लिए, जो कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि भाई NEET और JEE coaching अगर आप करना चाहते हो गवर्नमेंट की तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट इस parvaaz scheme के तहत, तो आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर ये जो ऑप्शन आ रहा है इस पर हमें क्लिक करना है। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं, अप्लाई फॉर। तो जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो आगे लिखा आ रहा है mission youth under graduate application form. तो यहाँ पर एक फॉर्म देखिए, आगे एक हमारे पास फॉर्म आ रहा है, इस फॉर्म को हमने फिल करना है, ठीक है, इस फॉर्म को हमने भरना है और भरने के बाद हमने इसको सबमिट करना है। देखिए यहाँ पर इस फॉर्म को फिल करते समय हमारे पास क्या-क्या डिटेल्स मांगी। सबसे पहले हमारे पास कहा गया है कि भाई अपनी पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर, अ, यहाँ पर फिल कीजिए। जैसे एप्लीकेंट का फुल नेम यहाँ पर हमने टाइप करना है, उसकी डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, जो भी होगी यहाँ पर हमने लिखनी है। उसके बाद यहाँ पर उसका जेंडर चूज़ करना है, मेल फीमेल। उसके बाद यहाँ पर फादर्स नेम, यहाँ पर आप देख रहे होंगे फादर्स नेम यहाँ पर चाहिए हमें, वो हमने यहाँ पे लिखना है। मदर्स नेम यहाँ पर लिखना है। उसके बाद हम जैसे नीचे चलेंगे तो नीचे यहाँ पर देखिए आ रहा है परमानेंट एड्रेस डिटेल्स, यानी जो उसका एप्लीकेंट का जो परमानेंट एड्रेस होगा वो परमानेंटली कहाँ का रहने वाला है उसकी यहाँ पर हमने डिटेल्स फिल करनी है। जैसे कि उसकी डिस्ट्रिक्ट का नाम, तहसील, उसकी ब्लॉक, ठीक है, पिन कोड, लेन, मोहल्ला या वार्ड हमने यहाँ पर लिखना है। इस तरीके से यहाँ पर हाउस नंबर अगर है तो यहाँ पर हमने हाउस नंबर भी लिखना है। उसके नीचे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है कंटेक्ट डिटेल्स। क्या लिखा है? कंटेक्ट डिटेल्स हमने देनी है, यानी कि जो आप यहाँ पर ये जो आप एप्लीकेशन फॉर्म, ये जो parvaaz scheme का जो एप्लीकेशन फॉर्म आप सबमिट कर रहे हो, तो कल की डेट में हो सकता है कि वो वहाँ के जो भी पर्सन वहाँ पर बैठे होंगे वो अगर आपको कंटेक्ट करना चाहेंगे तो वो आपको किस पर कंटेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ़ोन नंबर आपसे मांगा गया है या ईमेल एड्रेस आपसे मांगा गया है और डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पर नाम यहाँ पर मांगा गया है। ठीक, इसी तरीके से यहाँ पर सब नीचे चलेंगे तो नीचे यहाँ पर क्वालिफिकेशंस, यहाँ पर क्वालिफिकेशंस की डिटेल्स हमने यहाँ पर देनी, जैसे कि हमारी टेंथ में कितनी परसेंटेज रही है, ठीक है, और कौन से साल में हमने पास किया हुआ है टेंथ। इस तरीके से ट्वेल्थ में हमारी कितनी परसेंटेज रही है और ट्वेल्थ हमने कौन से साल में पास किया हुआ है। इस तरीके से यहाँ पर ये होगी क्वालिफिकेशन डिटेल्स। फिर नीचे जब हम चलेंगे तो नीचे यहाँ पर हमसे कहा गया है कि कोचिंग डिटेल्स बताइए, मतलब आप कौन सी जो कोचिंग है फ्री ऑफ कॉस्ट गवर्नमेंट की तरफ से वो लेना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए हो सकता है आप नीट के लिए कोचिंग करना चाहते हैं तो आपने नीट पे क्लिक करना है, या फिर हो सकता है कोई और पर्सन जे डबल ई के लिए, जे डबल ई के लिए वो कोचिंग लेना चाहता है फ्री ऑफ कॉस्ट गवर्नमेंट की तरफ से इस parvaaz scheme के तहत, तो फिर वो J double E exam, J, J double E इस, इस पर क्लिक करेगा। ठीक है, जैसे हम यहाँ पर प्लीज़ चूज़ पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए अंदर से हमारे पास दो ऑप्शंस आ रहे हैं, एक तो नीट का, देखिए यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक हमारे पास नीट वाला ऑप्शन आ रहा है, दूसरा जे डबल ई वाला आ रहा है। तो जिस भी जो भी हम कोचिंग लेना चाहते हैं उस पर हम क्लिक करेंगे। किस तरीके से, इस तरीके से। ठीक है, मान लीजिए हम यहाँ पर नीट के लिए हम कोचिंग लेना चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो यहाँ पर इस तरीके से इस पर क्लिक करेंगे। ठीक, अब हम जैसे ही नीचे चलेंगे तो यहाँ पर लिखा है डॉक्यूमेंट्स टू बी अपलोडेड, यानी जो हमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं तो उसके बारे में इन्होंने कहा कि जो भी आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करोगे वो पीडीएफ फॉर्मेट में ही होने चाहिए। ठीक है, और उनका जो साइज़ होगा, जो आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करोगे उनका जो साइज़ होगा वो 512 केबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। तो ये इन्होंने कुछ शर्तें रखी हैं। ठीक, उसके बाद इन्होंने क्या कहा है कि जो अपलोड डॉक्यूमेंट होगा, जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे तो वो परफेक्टली विजिबल होना चाहिए। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको पता है कि भाई जो भी आप डॉक्यूमेंट करोगे, अपलोड करोगे तो वो सामने वाले को अगर नहीं दिखेगा तो क्या होगा, रिजेक्शन में हमारा फॉर्म जा सकता है। तो वो जो, जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड करोगे तो वो क्या होना चाहिए, परफेक्टली विजिबल होना चाहिए, यानी उसमें वो हमें क्लियरली दिखना चाहिए, ब्लर नहीं होना चाहिए। ठीक है, और जो डॉक्यूमेंट आप एक बार सबमिट करोगे तो वो फिर चेंज नहीं होंगे, ये भी इन्होंने क्लियरली यहाँ पर मेंशन किया है। Please ensure all documents are correct, तो पहले से ही आप इंश्योर करें, देख लें कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे करेक्ट हैं, सही हैं। ठीक, इसी तरीके से जब हम नीचे चलेंगे तो यहाँ पर देखिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट हमें चाहिए। तो सबसे पहले हमारे पास डॉक्यूमेंट चाहिए डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट हमने अपलोड करनी है, और उसके बाद यहाँ पर हम प्रीव्यू करके उसको देख भी सकते हैं कि ये क्लियरली दिख रही है, क्लियरली मतलब साफ हमारे पास अपलोड हुई है या नहीं हुई है, वो हम यहाँ पर प्रीव्यू करके देख सकते हैं एक बार। ठीक, इस तरीके से फ़ोटो आईडी प्रूफ हमें अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद हम इसको भी देख सकते हैं, एक बार चेक कर सकते हैं कि किस तरीके का अपलोड हुआ है। ठीक, इस तरीके से जब हम नीचे चलेंगे तो नीचे यहाँ पर देखिए हमारे पास टेन, टेंथ की मार्कशीट भी हमने अपलोड करनी है, और अपलोड करने के बाद हम यहाँ पर उसको देख सकते हैं कि वो किस तरीके से, क्या वो ब्लर अपलोड हुई या फिर क्लियरली विजिबल है, वो हम यहाँ पर एक बार चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स। ठीक, इसी तरीके से नीचे हम चलेंगे तो ट्वेल्थ की यहाँ पर हमने मार्कशीट भी अपलोड करनी है और उसको भी हम इस तरीके से प्रीव्यू कर सकते हैं, देख सकते हैं एक बार। और हमने लास्ट में एक पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ हमने अपलोड करना है जो कि जे पी ई जी या फिर जे पी जी में होगा। ठीक है, तो इस फॉर्मेट में होना चाहिए। तो इस तरीके से अपलोड करके तो आ, उसके बाद हम जब नीचे चलेंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ अंडरटेकिंग्स यहाँ पर लिखी हैं। यहाँ पर लिखा है अंडरटेकिंग्स, और अंडरटेकिंग में क्या लिखा है कि भाई जो भी आपने ऊपर की अभी तक जितनी भी इंफॉर्मेशन दी, जैसे कंटेक्ट डिटेल्स आपने दी, परमानेंट एड्रेस जो आपका एड्रेस है परमानेंटली उसकी डिटेल्स दी, और जो भी सारी डिटेल्स आपने दी तो वो क्या सही है या नहीं है, तो हमने यहाँ पे क्लिक करना है कि भाई सारी सही है। इसी तरीके से जब हम नीचे चलेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जिस, जिस जैसे हम यहाँ पर लास्ट पे पढ़ते हैं, यहाँ पर लिखा है कि I wish to avail benefit, I wish to avail मतलब मैं जो हूँ बेनिफिट उठाना चाहता हूँ नीट या फिर JEE examination in 2023 and I have not taken admission, मतलब मैंने किसी भी रेगुलर में कहीं पर भी एडमिशन मेरी नहीं हुई है, इसलिए मैं इस स्कीम का बेनिफिट लेना चाहता हूँ। तो हमने यहाँ पर क्लिक करना है इस तरीके से कि हाँ भाई लेना चाहता हूँ मैं, और मैंने कहीं पर भी रेगुलर में किसी भी कोर्स के लिए एडमिशन रेगुलरली नहीं की है, इसलिए मैं नीट और जेई की, नीट या फिर जेई जिसके लिए भी आप मतलब कोचिंग लेना चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो ये यहाँ पर इस तरीके से हमने जस्ट टिक करना है फ्रेंड्स। ठीक, इस तरीके से जब हम लास्ट में चलेंगे तो लास्ट में यहाँ पर देखिए कि that my gross total family, total family from all sources below आठ लाख पर एनम, यानी मेरी जो फैमिली है उसकी जो सालाना इनकम है वो आठ साल से ज़्यादा नहीं है, आठ साल से बिलो है यानी कम है। तो हमने यहाँ पर क्लिक करना है इस तरीके से और उसके बाद सबमिट एंड अपलोड करना है। ठीक है, तो इस तरीके से ये जो आपका, अ, parvaaz scheme के तहत जो आप फॉर्म है, आपका जो फॉर्म है ये इस तरीके से अपलोड हो जाएगा। सो आई होप कि आपको ये क्लियर पता लग गया होगा कि किस तरीके से ये आपको फिल करना है। So thank you very much.